हाई हेलो नमस्ते सभी को इंडियन ओनलाइन स्कूल ए स्कूल फ़र ओलंपियाड चैंपिन्स की तरफ से मैं डॉक्टर मॉनिका जैन अगरवाल बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ आप हमारे चैनल के माधियम से आशा करती हूँ कि बहुत सारी नए नए जानकारी ओलंप दढ़ाती रहेंगे तो थर्जडे की आज की सीरीज में हमारा टॉपिक है आई ए आई एस क्या कोई मुझे बता सकता है आई ए आई एस का फुल फॉर्म चली मैं बताती हूँ इसका फुल फॉर्म है इंटरनाशनल असेस्मेंट फॉर इंडियन स्कूल आए जानते हैं इसक को में अब्जेक्टिव है वो स्टूदिन्स के स्किल्स कोंड के पर्टिकलर लर्निंग एरिया में उनकी इंडेफ्ट नॉलिज को असेस करना होता है यह तरह का डिग्नॉस्टिक असेस्मेंट है जो आपकी स्टेंट और वीक्नेस को बताता है इंग्लिश, साइंस, माथ, कंप्यूटर चाप्रस में, सब्जेक्ट्स में यह जो है और्गनाइज होता है मैक्मिलिन एडुकेशन की तरफ से बहुत बड़ा यह पंबिशिंग हाउस है मैक्मिलिन ने पार्टनरशिप किया है EAA, the University of New South Wales, Sydney and Australia, so that कि यह एक बहुत ही well-researched, structured or reliable international module है, educational assessment के लिए, बच्चों को क्यों देना चाहिए, it enables, बच्चों को basically analyze करता है उनकी strength और weakness को जानने के लिए, यह student इसे identify करते हैं उनकी strong points और weak points, math, science, English and computer subjects में, यह एक detail analysis report देते हैं, स्कूल में, teachers को जो बच्चों की performance को evaluate करते हैं, और वो evaluation system है, वो school में region-wise और internationally होते हैं, उसके बाद है, यह जो है, उपर करते हैं English में, class 3 से class 12 के लिए, science में, again class 3 से class 12 के लिए, mathematics again, 3 to 12, all computer skills again, 3 to 10. Okay, so यह 4 courses जैसे हमें बताया, इंकी जो नाम आते हैं, IAIS Mathematics, IAIS Science, IAIS English and IAIS Computer, आए जानते हैं, one by one करके, हर एक के बाद हैं, So, जो आपका IAIS है, Mathematics का, उसको objective है, बच्चों में problem solving skills को inculcate करना, उनकी mathematics complex concepts को देखना और apply करना day-to-day situations में. Okay, calculators में अलाओ नहीं होता है, 3 से class 12 के बच्चेस में participate करते हैं, board specific में ही है, यह कोई भी board के बच्चेस में apply कर सकते हैं, आपका judgment होता है, या एक तरीके से जो syllabus होता है, numeric and arithmetic, algebra and pattern, measures and units, space and geometry, chance and data. Okay, now उसके बाद में जो इसकी piece होती है, वो approximately 200 per student रहती है, यह हम एर की बाद करने हैं, 2023 में. तो यह पूरी latest information हमने एक अगर साइट से निकाली है, आप तक उसानी के लिए, market systems होता है, MCQ-based multiple choice question का आधार पे होता है, हर एक question one mark का होता है, और जो final score है, वो calculate होता है, correct answer पे, negative marking नहीं होती है. So, इसने क्या होता है, grade 3 to 5, हर एक question का एक mark रहता है, total question 40 होते हैं, तो marks कितने होए, 40 marks, right, 10 duration होती है, इनकी 60 minutes की. Grade 6 to 12, again, हर एक mark का एक question होता है, total 40 questions होते हैं, 40 marks का और 80 minute का यह paper होता है. ऐसे ही, IAIS, Science, इनका objective होता है, students को evaluate करना, और के problem solving areas को, so students start करते हैं, data collection, interpretation, analyze the data, जो कि problem solving को lead करता है, यह बहुत ही अचा method होता है, scientific way होता है, किसे भी problem को solve परने के लिए, again, इसमें grade 3 to grade 12 कर के, कोई भी state के बच्चे, state board, अपना CBSC, ICSC state board, कोई भी board के बच्चे स्में उप्लाइग कर सकते हैं, skill assessment होता है, आपको observing, measuring, interpreting data, predicting, concluding, and investigating, reasoning and problem solving, यह बहुत-बहुत ही reliable method है, आपकी problem solving skills को बढ़ाने के लिए, उनको inculcate करने के लिए, 200 रुपए इनकी fees रहती है, again, MCQ-based question pattern रहता है, negative mark नहीं होती है, grade 3 to 4 में 30 questions, 30 marks की होते हैं, 45 minutes में करने होते हैं, 5 and 6 में 40 marks की होते हैं, total question 40 marks की होते हैं, और duration after 55 minutes का होता है, higher grades में 7 to 12 में, हर इस mark की लिए one question होता है, total question 45 marks 45 होते हैं, आपका समय होता है 60 minutes, next है हमारा IA-IS English, इसका objective होता है, IA-IS English, पुलंप्याद एनलाइज करता है, thinking process को students पर evaluate करता है, जहां वो बचे लाग करती हैं, grade 3 to grade 12 के बच्चे को भी बच्चे को भी बच्चे के बच्चे इसमें अप्लाई कर सकते हैं, और इसमें assessment होता है आपका reading form, meaning in literary text, आपके factual text, textual devices, syntax and vocabulary के लिए, पीस इसकी again 200 पर student होती है, और इसमें MCQ-based question होते है, final score correct answer होता है, और negative marking नहीं होती है, और ये pattern है, इनके marks के allocation का आपके grade wise, last है इनका computer skills, IAIS computer skills, तो ये जो जो आज का मेन objective होता है, आपको आज के information technology के world में, जो भी skills required होती हैं, उनमें success कर दिलाने के लिए, grade 3 to 10 तक के बच्चे इसमें अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी board के, skill assess होती है, आपकी operating system from computer hardware, word processing, graphic, multimedia, internet, email, database and spreadsheet, 2 उर्पे इसकी fees होती है, अगेन, IAIS का question paper होता है, no negative marking, यहां पे भी होती है, और pattern इनका, ऐसे रहता है, okay, medals and certificates के इसके हम बात करते हैं, जो बच्चे top performers होते हैं, IAIS में, in each subject, in each class across the region, उनको University of New South Wales का gold medal मिलता है, top performers जो हरे एक subject के, हरे एक class में, state level पे जो आप उनको मिलता है, EAA Macmillan Medal, okay, and जो medals जो होते हैं, वो जज होते हैं, उनकी sufficiently meritorious students के लिए, so उसका मतलब क्या है, student को at least a distinction, secure करना जरूरी होता है, medals के लिए, उसके अलाबा, जितने भी participants होते हैं, उनको certificate मिलता है, basically, medal के लिए eligible होने के लिए, बचों को उसमें perform करना होता है, बचत ही अच्छे तरिशे, okay, हर एक student जो इसमें apply करता है, उनके different levels है, उनकी categories होते हैं, high distinction, जो के top के 1% होते हैं, then distinction, जो next 10% होते हैं, credit, जो 25, next 25 होते हैं, और participation सब के लिए होता है, जो हर एक student को, जो Olympiad IAIS में appear होते हैं, they receive a detailed diagnostic IAIS student report, which provides a comprehensive analysis of student performance in the school and the region, so जो बच्चे वे अपनी performance को evaluate करना चाहते हैं, IAIS, एक बहुत अच्छा बाग्हिम हैं उसके लिए, so please, ये भी एक बहुत अच्छा exam है, जो बच्चों के लिए recommend किया चाहता है, so parents, students and friends, उमेद करती हूँ कि ये वीडियो बहुत ही आप के लिए useful रहा होगा, इसी तरह के वीडियो के बारे में जानने के लिए, हमाने चैनल के साथ बने रहे हैं, like कर ये, subscribe कर ये, share कर ये, और notification का button प्रेस करना मत भूलिए, so that जो भी कोई नया वीडियो आता है, आप टाइम से उसको देख पाएं, और बहुत सारी जानकारी आप ले पाएं, इसी तरह के और वीडियो के लिए, प्लीज हमें comment box में comment करके बताएए, कि आप किस तरह की जानकारी जानना चाहते हैं, और इसी के साथ, thank you very much, मिलेंगे next Thursday को,